आज हम आपको आपके मनपसंद चैनल पर कक्षा नौ सामाजिक विज्ञान के समकालीन भारत भाग एक एनसीईआरटी पाठ्यपुस्तक के अध्याय छः जनसंख्या Population के बारे में बहुविकल्पी प्रश्नोत्तरों के माध्यम से सभी प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, परीक्षार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराने जा रहे हैं। मुझे विश्वास है आप सबको बहुत पसंद आएगी। प्रश्न एक, भारत में सबसे पहले जनगणना किस सन में की गई थी? सही उत्तर है अठारह में। प्रश्न दो, भारत की पहली बार संपूर्ण जनगणना की गई। सही उत्तर है अठारह में। प्रश्न तीन, मार्च 2011 तक भारत की जनसंख्या कितनी थी? सही उत्तर है 121.06 करोड़। प्रश्न चार, 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना था? सही उत्तर है तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। प्रश्न पाँच, जनसंख्या में होने वाले परिवर्तन की निम्न में से कौन सी प्रक्रिया है? सही उत्तर है उपयुक्त सभी। प्रश्न छः, उन्नीस सौ इक्यावन में कुल जनसंख्या का 17.29% नगरीय जनसंख्या थी, जो 2011 में बढ़कर हो गई। सही उत्तर है इकतीस पॉइंट आठ जीरो प्रतिशत। प्रश्न सात, किसी राष्ट्र में वहाँ के विभिन्न आयु समूहों के लोगों की संख्या को कहते हैं।
सही उत्तर है आयु संरचना। प्रश्न आठ, आर्थिक रूप से उत्पादनशील नहीं होते हैं राष्ट्र की आबादी का कौन सा वर्ग है? सही उत्तर है बच्चे। प्रश्न नौ, आर्थिक रूप से उत्पादनशील तथा जैविक रूप से प्रजननशील होते हैं राष्ट्र की आबादी का कौन सा वर्ग होती है? सही उत्तर है वयस्क। प्रश्न दस, आर्थिक रूप से उत्पादनशील या अवकाश प्राप्त हो सकते हैं, ये स्वैच्छिक रूप से कार्य कर सकते हैं, लेकिन भर्ती प्रक्रिया के द्वारा इनकी नियुक्ति नहीं होती। सही उत्तर है वृद्ध। प्रश्न ग्यारह, प्रति हजार एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को कहा जाता है। सही उत्तर है लिंग अनुपात। प्रश्न बारह, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार केरल में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या है। सही उत्तर है एक हजार चौरासी। प्रश्न तेरह, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार दिल्ली में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या है। सही उत्तर है आठ सौ छियासठ। प्रश्न चौदह, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार एक व्यक्ति जिसकी आयु सात वर्ष या उससे अधिक है, जो किसी भी भाषा को समझकर लिखकर या पढ़ सकता है, उसे किस श्रेणी में रखा जाता है? सही उत्तर है साक्षर। प्रश्न पंद्रह, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार देश की साक्षरता दर कितने प्रतिशत है? सही उत्तर है तिहत्तर। प्रश्न सोलह, कृषि, पशुपालन, वृक्षारोपण एवं मछली पालन तथा खनन आदि क्रियाएं कौन सी व्यावसायिक संरचना में शामिल हैं?
सही उत्तर है प्राथमिक। प्रश्न सत्रह, उत्पादन करने वाले उद्योग, भवन एवं निर्माण कार्य कौन सी व्यावसायिक संरचना में शामिल हैं? सही उत्तर है द्वितीयक। प्रश्न अठारह, परिवहन, संचार, वाणिज्य, प्रशासन तथा सेवाएं कौन सी व्यावसायिक संरचना में शामिल हैं? सही उत्तर है तृतीयक। प्रश्न उन्नीस, भारत में मृत्यु दर जो उन्नीस सौ इक्यावन में प्रति हजार पच्चीस थी, दो हज़ार ग्यारह में घटकर प्रति हजार कितनी रह गई है? सही उत्तर है सात पॉइंट दो। प्रश्न बीस, परिवारों के आकार को सीमित रखकर एक व्यक्ति के स्वास्थ्य एवं कल्याण को सुधारा जा सकता है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने कौन से सन में एक व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम को आरंभ किया? सही उत्तर है उन्नीस सौ बावन। आप सभी ने भारत की जनसंख्या के बारे में इस चैनल के माध्यम से पूर्ण रुचि लेकर परीक्षा उपयोगी जानकारी हासिल की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार।